आज हम फिर मिलेंगे, फूलों की तरह खिलेंगे, करेंगे सेहत की बात सुभाष गोयल हेल्थ शो के नए मेहमानों के साथ। आओ करते हैं बात जो करती है करोड़ों दिलों पे राज, आपके फेवरेट शो बिग बॉस की फेम दिलनाज। मैडम दिलनाज, हमारी दो बेटियां जो आपकी बहुत बड़ी फ़ैन है, जब से उनको ये पता चला है कि जो एक बहुत खूबसूरत फिल्म थी आपकी शाहरुख खान साहब के साथ, कल हो ना हो, कल हो ना हो, तो उसकी जो स्वीटू है वो आज हमारे शो में आ रही है, सुभाष गोयल हेल्थ शो में।
कल हो ना हो।
तो बाकी तो आपने बिग बॉस में, नच बलिए में जो काम किए हैं वो तो काबिल तारीफ़ है, और मुझे लगता है कि आज सुभाष गोयल हेल्थ शो में भी आपके माध्यम से बहुत बड़ा एक मैसेज दुनिया में जाएगा कि हमारी सेहत को फिट रखना और हर हाल में अपने आप को खुश रखना, कोई सीखे तो दिलनाज से सीखे।
Thank you thank you sir, thank you Subhash ji, इतना ब्यूटीफुल इंट्रोडक्शन देने के लिए मेरे लिए, एंड थैंक यू आपकी बेटियों को जो बहुत सारे फैंस हैं स्वीटू के, मैं मानूंगी और मैं दिल से दिल से थैंक यू बोलना चाहूंगी आपकी बेटियों को कि इतना प्यार जो दे रहे हैं, इतना you know इतना प्रोत्साहन मिलता है।
जी। हम्म।
मैं सबसे बड़ी गिफ्ट यहाँ से लेकर जाऊंगी आपका नॉलेज, जो आप इस शो के दौरान मुझे सारी चीजें जो बताएंगे वो मेरा सबसे बड़ा गिफ्ट होगा यहाँ पर।
हम्म। जा। हाँ। जी बिल्कुल।
And thank you so much. मैं तो पहले ये कहना चाहूंगी कि थैंक यू, आपने मुझे सिलेक्ट किया और मुझे यहाँ आपके साथ बात करने का जो मौका मिल रहा है, तो thank you very much to the makers and
जी बिल्कुल। पहले तो पहले तो ये समझेंगे आपसे कि आप अपने आप को इतना मेंटेन, इतनी ब्यूटीफुल कैसे बना के <laughs> हम्म।
मेंटेन सर, हार्डली मेंटेन. बहुत uh, मतलब अगर मैं कल हो ना हो की बात करूं तो उसको 20 साल हो जाएंगे, 27 नवंबर को, 28 नवंबर को पिक्चर को रिलीज होते होते
हाँ, हो जाएंगे, हो जाएंगे। हम्म, हम्म, हम्म। और जिसने उस फिल्म में देखा है मैडम को, आज भी वही है, जरा सा भी फर्क नहीं है।
आ, नहीं, बहुत 20 किलो ज्यादा हो गई हूं मैं।
<laughs> वो कम कर लेंगे, वो वो जो आप आए हो उसी के लिए।
हाँ, वो वो बहुत जरूरी है, उसी की वजह से मैं यहाँ हूँ पूछने के लिए कि कैसे कम किया जाए, because I think for us as artist, मुझे ऐसा लगता है कि देखिए मैंने आपका शो देखा है, सुना है आपके बारे में, लेकिन पहली बार जो मैं यहाँ आई हूँ, एक पर्पस है मेरा आने का कि मैं बहुत जानना है मुझे।
हाँ। <laughs> वो कम करेंगे जैसे, हाँ। हम्म। हम्म। या।
हम artist you know lights face करते हैं, इतने स्केड्यूल्स हमारे ऊपर नीचे, कभी सात बजे की शिफ्ट, कभी रात की शिफ्ट, तो हमारा फेस ही हमारा सब कुछ है, ब्यूटी you know, तो वो मेंटेन रखने के लिए आपकी कोई राय है, आपकी कोई सजेशन है you know कि
हम्म। या या हम्म। देखो अ, कई चीज़ें होती हैं, जैसे ना जो लोग थोड़े हेल्थ वाइज ओवरवेट होते हैं, आर्टिस्ट का एक रुतबा होता है हर एक का, कोई बहुत स्लिम बहुत सुंदर लगता है, कोई बहुत मोटा होता है वो भी बहुत सुंदर अपना रोल होता है उसका।
जी। जी। जी।
लेकिन कई जगह पे जो लेडीज़ होती हैं उनको हमेशा स्लिम ट्रिम रहना बहुत इंपॉर्टेंट होता है।
जी जी।
और जिन लोगों के पास समय नहीं है जिम करने का, एक्सरसाइज करने का, सैर करने का, उनके लिए बहुत ही गुड प्रोडक्ट जो मार्केट में हमारे वैद्य हैं जो बनाते हैं वो देते हैं, पिछले लगभग उन्नीस सौ बानवे से आज बहुत साल हो गए हैं, मतलब एक समय बीत गया है और मतलब ये समझ लो कि चार दशक बीत गए हैं।
जी।
तो वो जो चीज़ें हम देते हैं तो उससे क्या होता है कि जैसे आपने देखा होगा पहले हमारे शो में आए थे मैडम, क्या नाम लेते हैं जो अपने कपल की बुआ का रोल करते हैं, उपासना सिंह जी, तो वो आए थे, उनका अब देखना कितना फ़र्क पड़ा है।
आ, उपासना उपासना सिंह जी हाँ।
तो वो चीज़ें जो है वो बड़ी हमारे जो मेडिसिन्स हैं, जो कह लो कि हम सप्लीमेंट देते हैं, वो उनका रोल है जी एक बहुत बड़ा कि वो वेट तो रिड्यूस करते हैं, लेकिन वो उनका ये रहता है कि जो वेट एक बार रिड्यूस हो गया वो दोबारा से गेन नहीं होता।
जी जी। या।
बहुत सारे लोग कहते हैं जी हमने इस दवा को, इस चीज़ को फॉलो किया, हमारा वेट तो एकदम बहुत कम हो गया, दस किलो बीस किलो भी कम हो गया, लेकिन जैसे हमने छोड़ा एकदम से वो वेट फिर पुट ऑन हो गया। तो ऐसी चीज़ों से बचने के लिए हमने वो एक प्रोडक्ट दिया था, ये आपके पास ही पड़ा है, गुलू गुलू करके।
ये?
हाँ, ये इसका नाम ही हमने बड़ा फनी रखा था कि मजाक मजाक में मियाँ बीवी एक दूसरे को बोलते हैं कि तू गुल्लू गुल्लू हो गई है, है ना, इसको ठीक कर ले।
गुल्लू गुल्लू।
तो उस तरह से वो अब जो बोलते हैं वो बोलते हैं कि गोयल साहब ने बनाया गुल्लू गुल्लू तेरे लिए, वो ले ले। तो ये चीज़ जो है ये वज़न कम करने के लिए हमारा बहुत ही गजब का। अब इसके अंदर ये जो पीने वाली आपने मेडिसिन उठा रखी है, इसके अंदर सबसे प्रधान जो चीज़ है, औषधि जो प्रधान है, वो है इसके अंदर त्रिफला, हरड़, बहेड़ा और आंवला का मिश्रण।
जी। त्रिफला हाँ।
और ये है कैप्सूल, जो गुलू गुलू स्लिमिंग कैप्सूल है मैडम।
हाँ जी।
इसके अंदर हमने बाकी तो सारी चीज़ें डाली हैं, एक बहुत बड़ा कॉम्बिनेशन दिया है इसको गार्सिनिया कंबोजिया का।
कंबोजिया।
गार्सिनिया कंबोजिया लोग लिख देते हैं, दे भी देते हैं। मैं कहता हूँ बहुत सारी कंपनियाँ बहुत ईमानदारी से काम करती हैं, वो चलती भी हैं। लेकिन हमारे जो vaidban का जब लग जाता है ना जी ये लोगो उसके ऊपर, तो ये समझ लो कि ये प्योरिटी का एक प्रमाण है। तो vaidban लिखा है तो प्रमाणित प्योरिटी है। तो ये जब हम देना शुरू करते हैं तो चंद दिनों में, और बड़ी बात क्या है कि खाते पीते लोग कुछ भी खाते पीते रहें, कोई बहुत ज़्यादा चीज़ें हम मना नहीं करते, सिर्फ चीनी और चावल का परहेज़ बताते हैं हमारे वैद्य जो हैं कि चीनी और चावल से परहेज़ कीजिए, गुड़ लीजिए, शक्कर लीजिए और बहुत सारे खाने हैं खाइए आप, लेकिन इसके साथ वेट रिड्यूस होगा।
That's too good sir.
और आपको भी देखेंगे पाँच छः महीने के बाद आप कहाँ स्टैंड करोगे, क्योंकि ये हाँ आपके लिए तो है।
हाँ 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 ज़रूर मैं लेके जाऊंगी अभी। गोयल सर बहुत बहुत ज़रूरी है ये मेरे लिए तो बहुत ही इम्पोर्टेंट प्रोडक्ट है और इसी की वजह से शायद मैं यहाँ आई हूँ कि भाई आपसे पूछूं और ये लेकर ही जाऊंगी मैं।
<laughs> बिल्कुल बिल्कुल।
एंड I am sure जैसे आपने कहा कि।
ये लेने से कुछ महीनों में मुझे फ़र्क पड़ जाएगा तो।
आप बॉम्बे इंडस्ट्री में नजर आओगे मैडम, हमारा एग्जाम्पल बनोगे आप वहाँ पे, लोग कहेंगे क्या किया है।
वाह तो अगली फ़िल्म में मैं हीरोइन बनूँगी आपका प्रोडक्ट यूज़ करने के बाद।
<laughs> वो तो आप, हाँ वो तो
तो गोयल जी मुझे ये बताइए, ये तो हो गया मेन चीज, मेरी जो वीकनेस है वो मेरा मेरा खाना है और वेट बढ़ना और ये सब, तो ये तो सॉल्व कर दिया आपने प्रॉब्लम।
हाँ हाँ।
अब मुझे बताइए कि जो एज आर्टिस्ट जो हम इतनी मेहनत करते दिन भर, रात को भी काम करते हैं, तो स्किन डल हो जाती है ब्यूटी के हिसाब से, फेस के लिए, हेयर के लिए, बेसिकली फेस के लिए, जैसे स्किन डल हो जाती है, कभी फाइन लाइंस, कभी रिंकल्स, कभी कुछ, कभी ड्राइनेस, उसके लिए कोई प्रोडक्ट है ऐसा?
हम्म। मैं आपको बताता हूँ मैडम, आपका तो चलो शेड्यूल बहुत ज़्यादा बिजी रहता है, जो लोग बॉम्बे में आर्टिस्ट लोग हैं इनका तो बहुत ही बिजी है, कब एक सेकंड का टाइम नहीं होता।
हाँ।
आ, लेकिन बहुत सारे लोग हैं जो वेले बिजी हैं, आ, जैसे उनको सारा दिन यही रहता है मैं ये भी लगा लूँ, ये भी कर लूँ, वो भी कर लूँ, फलाने पार्लर में चला जाऊँ, ये कर... वो सारी चीज़ें कई बार वो चीज़ पे वो ऊपर से आप कितना मर्जी कह लो कि चमका लो बर्तन को, अगर उसका अंदर से कमज़ोर है।
जी। जी।
ये होता क्या है, इसका प्रॉब्लम क्या है कि ये लीवर, हार्ट और ब्रेन का प्रॉब्लम है। ब्यूटी, हम जो ब्रेन से सोचते हैं वही चीज़ें हमारे शरीर पे रिफ्लेक्ट करती हैं और धीरे धीरे वो हार्ट पे, ब्रेन पे कहीं ना कहीं वो डैमेज करती हैं, तो आदमी उम्र से पहले बूढ़ा लगने लगता है, होता है ना।
जी। जी।
तो पहले तो हम जो जो आयुर्वेद सिस्टम कहता है, मैं सभी को बताना चाहूँगा कि जितने भी लोग ब्यूटी प्रोडक्ट या ब्यूटी के लिए काम कर रहे हैं या करवाना चाहते हैं या लेना चाहते हैं, वो सबसे पहले अपने पेट की सफाई करें। जब बर्तन साफ नहीं है तो उसके अंदर कली कुची जितनी मर्जी कर लो, है ना।
गट, जो आजकल एक वर्ड चल रहा है, गट क्लीनिंग, गट साफ होना चाहिए तो सब कुछ साफ होगा।
हाँ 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 क्लीनिंग, कट गट साफ होना तब तब हाँ, जब आपका पेट साफ है, मन खुश है, तो बंदा जितना मर्जी वो हो देखने में अच्छा भी ना लगता हो, वो भी खुश चेहरा जो होता है वो अच्छा लगता है, भगवान का बनाया हुआ।
सही कहा आपने।
तो उसके लिए सबसे बेस्ट चीज़ क्या है मैडम, ये दो चीज़ें हैं, मैं आपको दोनों चीज़ों का एक्सप्लेन करूंगा। लोग क्या कहते हैं, ये क्रीम लगा लो, वो ट्यूब लगा लो, ये ऐसे कर लो, सीरम लगा लो, वो भी लगाओ, मैं मना नहीं करता, वो लगाओ, लेकिन उससे पहले किसी अच्छे वैद्य के पास उसकी राय ज़रूर लो। जो बातें मैं बताने जा रहा हूँ, मैं सभी दर्शकों को कहूँगा कि सभी का ये तो होता नहीं कि आप मेरे पास ही आओगे या हमारी कंपनी ही आपको प्रोवाइड करेगी। आपका कोई भी मित्र या कोई भी आसपास में आयुर्वेदिक का बेस्ट आयुर्वेदिस्ट कोई वैद्य है या वैद्यनी है, आप उसकी सलाह जरूर लेना कि गोयल साहब ने ऐसे बताया था कि त्रिफला वन टू एंड फोर की रेशो का लेना है, सर कैसे लेना है, तो वो आपको बता देंगे अगर हम नहीं मिलेंगे आपको। और वीट ग्रास ऑर्गेनिक कैसे, मैं इन दोनों चीज़ों को एक्सप्लेन करता हूँ मैडम। सबसे पहले पेट साफ, ये क्या करना, इसका पाँच ग्राम पाउडर पाँच बजे, ये इसका फंडा है, पाँच ग्राम पाउडर शाम को पाँच बजे मुंह में रखो और पानी पी लो, और सुबह देखेंगे कि आपके पेट की आंतड़ियां ऐसे साफ होती हैं जैसे डिटर्जेंट से कपड़ा वॉश होता है अंदर से, इतना क्लीन होगा और लूज मोशन भी नहीं लगेंगे, कोई परेशानी भी नहीं होएगी।
पाँच, वो कितना होगा?
पाँच ग्राम मतलब एक चम्मच, एक चम्मच स्टील, हाँ टीस्पून स्टील वाला, एक चम्मच वो मुंह में रखना और पानी पी लेना।
पाँच टीस्पून।
और किसी किसी को लगता है कि पाउडर खाना है, मुंह में रखना है, वो गले में न लग जाए, ऐसा ना हो, तो उन लोगों के लिए ये होता है कि इसको पानी में घोल करके सिप सिप करके पी सकते हैं। तो ये इसका सबसे बड़ा क्या है, त्रिफला दुनिया बनाती है, दुनिया बेचती है, दुनिया करती है। पहला त्रिफला पाउडर है जो vaidban कंपनी, ऊपर vaidban का लोगो लगा है, इसको जरूर देखना, W W W dot Vaidban dot com हमारा जो वेबसाइट है उस पर जाके। तो इसमें हमने दिया हरड़ एक परसेंट, बहेड़ा दो परसेंट और आंवला चार परसेंट। ये लोग क्या करते हैं, बराबर मात्रा में लेके पीस लेते हैं, या कई बार साफ भी नहीं मिलता, कई बार अच्छा नहीं मिलता, मिट्टी, और इसको पूरी तरह हाइजीनिक तरीके से तैयार किया जाता है, क्योंकि आप जैसे सैकड़ों सेलिब्रिटी हैं जिनको ये जाता है और वो यूज़ करते हैं। तो ये एक ब्यूटी का सबसे बड़ा स्रोत है और इसको लेने से अंदर से जो वॉशिंग होती है स्किन की, पेट की, तो उसका बेनिफिट मिलता है।
एक चीज पूछूं, सॉरी, ये जो पाँच बजे लेने को बोला, पाँच बजे के बाद भी चाय पीते हैं, फिर रात को से, रात तो नहीं, हम भी अभी कोशिश कर रहे हैं इंटरमिटेंट जो चालू हो गया है, साढ़े छह बजे सात बजे खाना खा लेना, तो खाना खा सकते हैं इसके बाद?
जी। हम्म। हाँ। हम्म। हम्म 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 हम्म। हाँ हाँ, आ, इसको लेके एक घंटे तक कुछ खाना पीना नहीं है, उसके बाद आप अपना दिनचर्या जो भी है रेगुलर कीजिए, कोई परेशानी नहीं है।
ओके,
और दूसरी चीज़ ब्यूटी के लिए बात कर रहे हैं, इसका प्रोडक्ट का, ये अंदर का ब्यूटी सिस्टम सेट करता है, जो अंदर से खूबसूरत है बाहर से वो अपने आप खूबसूरत हो जाता है।
एब्सोल्युटली
उसके बाद अंदर जो ब्लड की कमी है शरीर के अंदर, अपने टिश्यूज कमज़ोर हो गए हैं, जैसे अब चेहरे पे रिंकल्स आ जाते हैं, टिश्यू कमज़ोर हो गए हैं, स्किन वीक हो रही है, उसका पोषण करने के लिए दुनिया में अगर कोई सबसे बेहतरीन चीज़ है वो कुदरत ने हमें दी है। कोई वैद्य कोई कुछ नहीं कर सकता जो कुदरत कर सकती है। तो ये ऑर्गेनिक व्हीट ग्रास पाउडर है।
जी।
लेकिन एक चीज़ का हमेशा ध्यान रखना है, मैं ये नहीं कहता आप किसी से भी लो, कहीं से भी लो, आपकी जिम्मेदारी है, लेकिन मैं एक बात ज़रूर कहूँगा कि चार दशकों से vaidban कंपनी का ये लोगो बड़ी मुश्किल से ऑर्गेनिक मिलता है, जीएमपी सर्टिफाइड है। ये इसमें दो तरह की सर्टिफिकेट ले रखे हैं हमने, एफएसआई वालों से भी फूड सेफ्टी, और दूसरा ये आयुर्वेदिक सिस्टम से भी जीएमपी, मतलब गुड मैन्युफैक्चरिंग प्रोडक्ट।
ओके,
तो ये इसलिए लिया गया कि ये हर वीआईपी, हर सेलिब्रिटी, हर अच्छे घर में जाता है, तो उनको सारी चीज़ पता होती है। इस पर एक एक चीज़ मेंशन है। इसका एक चम्मच मैडम ध्यान रखिएगा, एक बड़े वाला चम्मच जो टीस्पून से थोड़ा बड़ा होता है, वो वाला चम्मच एक गिलास कप, एक एक गिलास पानी, सॉरी, या कप ले लो या गिलास ले लो, उसमें पानी थोड़ा सा नरम, जैसे बॉडी टेम्परेचर के अकॉर्डिंग गर्म हो, हाँ ल्यूक वार्म, उसमें घोल करके इसको ढक के रख दीजिए।
ल्यूकवार्म जिसको बोल
सुबह सुबह ही रखना है। और रखने के बाद आप अपना टॉयलेट बाथरूम से जब फ्री होंगे, पंद्रह मिनट लगे, बीस मिनट लगे, तब तक ये अपना काम इसका रेडी हो जाता है। फिर इसको एक बार आके हिलाना है, हिला के इसको सिप कर करके पीना है। और थोड़ी देर अगर हो सके, जो आप ब्यूटी पार्लर में दो दो घंटे लगाते हो ब्यूटी के लिए, तो इसके लिए सिर्फ आपने दस मिनट लेटना है, सीधे चित्त लेटना है। और उसके बाद ये, हाँ सीधे लेटना है और इसको डाइजेस्ट करना है।
लेटना है।
तो ये जब आपको डाइजेशन में चला जाएगा तो ये बॉडी के अंदर जब आप अपना एच बी चेक कराओगे तो नॉर्मल आएगा, कभी एच बी डाउन नहीं होगा।
ओके।
हीमोग्लोबिन का ये सबसे बड़ा स्रोत है। विटामिन बी ट्वेल्व और विटामिन डी की कमी आजकल बहुत है, ये उसको पूरा करे।
जी जी सर। हर टाइम जब ब्लड टेस्ट करवाओ, स्पेशली औरतों के लिए, क्योंकि मैंने काफी सारे दोस्तों को भी बात करते हैं हम, विटामिन डी और विटामिन बी ट्वेल्व हमेशा, और हमेशा ऐसा लगता है, स्पेशली पोस्ट फिफ्टी गोयल जी, ऐसा लगता है कि you know आप टायर्ड हो रहे हो, लेथार्जिक हो रहे हो, काम मतलब हाँ मुश्किल से हो रहा है एकदम, you know ऐसे लग रहा है सो जाओ।
हाँ। हम्म। बी ट्वेल्व पहले ही कम आएगा ना। हम्म हम्म। हाँ। ये जाने अनजाने में ना जी ब्लड की बोतल का काम करता है, जाने अनजाने में ये वो चीज़ है।
सुपर्ब।
और जब ये दो चीज़ें मैंने आपको बताई हैं, एक त्रिफला वन टू एंड फोर परसेंट की रेशो का और एक ऑर्गेनिक व्हीट ग्रास पाउडर, इसके लिए हमने खुद मतलब तैंतीस चौंतीस किले ज़मीन लेकर के खुद व्हीट ग्रास की प्रोसेसिंग करते हैं, खुद फार्मिंग करते हैं, खुद की प्रोडक्ट है। ये नहीं है कि किसी का मतलब हमारा खुद का हंड्रेड परसेंट फेथ है तब जाके लोगों का फेथ बना।
और ये कितना चलेगा?
ये वन मंथ चल जाता है एक पैक।
ओके।
और इसको तो लाइफ टाइम लेते हैं जी लोगों को, मैं कहता हूँ लाइफ टाइम लो, क्योंकि एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम और भी है मैडम, आपने आपके साथ डिस्कस कर दूं कि लोगों का ट्राइग्लिसराइड बहुत ज़्यादा बड़ा होता है, कईयों का तो मैंने देखा ग्यारह सौ बारह सौ एम जी तक चला गया।
कोलेस्ट्रॉल तो
हाँ, कोलेस्ट्रॉल, ये उसको कंट्रोल करने के लिए वो चाबी है जो मतलब आप सोच भी नहीं सकते। मतलब इसका इतना गुड रिजल्ट, जिसने छः महीने तक इसको खा लिया ना जी, वो छः महीने के बाद इसका ही होके रह जाता है, इसको खाता ही खाता है, क्योंकि ये डाइजेस्टिव सिस्टम को ठीक कर देता है, ब्लड सर्कुलेशन को ठीक कर देता है, बीपी बड़ा हो कम हो उसको ठीक करता है। इसके फ़ायदे गिनाते गिनाते मुझे लगता है कि बहुत समय हो जाएगा। और इसके बारे में गूगल पे सर्च कीजिएगा, W W W dot Vaidban dot com पे जा कर के ऑर्गेनिक बीट ग्रास के बारे में आप पढ़िएगा, आपको पता चलेगा कि ये बहुत कमाल की।
वीट ग्रास तो बहुत सारे लोग यूज करते हैं।
हाँ, अब जैसे लोगों के नाखून फट जाते हैं, बाल झड़ते हैं, बालों में दो मुँहे बाल हो जाते हैं, उनके लिए ये दो चीज़ें सफिशेंट है।
तो
और सबसे एक बड़ी बात और बताऊं मैडम आपको, जो लोग जिन जो कहते हैं हमारे बाल टूटते हैं, झड़ते हैं, दो मुँहे हो जाते हैं, उनके लिए बहुत ही बढ़िया चीज़ जो आ, हमारे वैद्य जी ने बनाई है वो एक नाभि टच ऑयल है। इसको नाभि में लगाना है। देखो हम कोई भी चीज़ नहीं कहते कि बाल झड़ते हैं तो बालों में लगाओ। जैसे आजकल एक ट्रेंड हो गया, किसी का घुटना दुखता है डॉक्टर घुटने में टीका लगाता है, है ना, एक कंधा दुखता है तो कंधे में इंजेक्शन लगा देते हैं। ऐसा नहीं होता। ये आ, काम प्रॉब्लम कहाँ है, जड़ पे, रूट पे काम करता है ayurveda. तो बाल झड़ते हैं तो नाभि में तेल लगाओ, तो आप देखेंगे कि चंद दिनों में बालों में रौनक आने लगी है।
वाह,
तो
ये तो हंड्रेड परसेंट मैं लेके जा रही हूँ।
<laughs> नहीं नहीं, आपको सारे ही देंगे।
मुझे लगता है मैं सारे ही प्रोडक्ट्स लेके जाऊंगी।
अभी तो अभी तो मैंने ये बात नहीं करी, अभी आप ये कहोगे।
और जो आपने एक चीज कही ना गोयल जी, बहुत दिल को छू गई है, एंड ये मैं खुद लाइफ में मेंटेन करती हूँ।
हाँ।
आपने जो कहा कि अगर अंदर से आप खुश रहोगे, स्वस्थ रहोगे, तो चेहरे पे वो रौनक हंड्रेड परसेंट दिखाई देगी। वो
आप ब्यूटी पार्लर में जाके दस हजार रुपये खर्च कर दो, अगर पेट में गुड़ू गुड़ू हो रही है तो क्या करोगे, है ना। तो सबसे पहले अंदर से स्वस्थ।
जी सही सही कहा आपने।
तो अब अभी आपको मैं ये बताता हूँ, एक ये फुट एंड हैंड प्रोबी, ये प्रोबी का मतलब है प्रोटीन एंड विटामिन्स। ये ऑयल के अंदर हमने दिया है और ये एक ऐसा ऑयल है मैडम कि इसको जो लोग कहते हैं ना मेरे पाँव में जलन होती है, पैर सड़ते रहते हैं, टांगों में दर्द होता है, थोड़ी देर चलते हैं तो थक जाते हैं, ऐसे ये एक ब्यूटी के साथ रिलेटेड है।
ओके,
आपके चेहरे पे तो बहुत महंगा मेकअप लगा होगा, आपके पैर इतने दुखते हैं, चेहरा ऐसे हो रखा होगा तो क्या करोगे, है ना। तो वो भी तो ब्यूटी का नाश कर देता है। तो उसमें क्या है कि ये जो फुट एंड हैंड प्रो भी हमने बनाया, आप देखेंगे मुझे थर्टी ईयर हो गए हैं कम से कम इसको यूज़ करते हुए। आज तक मुझे सुबह नौ बजे मैं बैठता हूँ अपनी सीट पे, रात को नौ दस बजे उठता हूँ, तो ऐसे ही बैठते हैं, ऐसे ही उठते हैं, कोई दिक्कत नहीं। कभी बारह बारह घंटे बैठने से कभी सूजन नहीं होती पैरों में, कुछ नहीं होता। तो इसका सबसे बड़ा फ़ायदा है कि इसकी ऐसे कॉटन में डिप करो इसको, और जो कॉटन है ऑयल वाला उसको ऐसे अपने हाथों के और पैरों के नाखून पे डिप करना है और कहीं नहीं, क्योंकि हमारे हाथ और पैरों के नाखून जो है वो सांस लेते हैं। और जब तक आप फुट एंड हैंड प्रोवी ऑयल जिस पे vaidban लिखा है, जब तक ये आपके पास नहीं आता तब तक आप घरेलू ऑयल यूज़ करेंगे तो आपको पता चलेगा कि उसको यूज़ करने से आपका शरीर कितना सॉफ्ट रहने लगा है।
अब I am fifty one की हो चुकी हूँ और आप तो जानते हो कि फिफ्टी प्लस की लेडीज को क्या क्या प्रॉब्लम्स हो सकती है।
हम्म। जी। हम्म।
ब्लोटिंग एंड वेट का issue and skin dryness and hair brittle and हजार प्रॉब्लम, मूड स्विंग्स, पसीना आना, हॉट फ्लैशेस। मुझे तो ऐसा लगता है कि एसी, दो दो एसी भी कम पड़ जाए जब हॉट फ्लैशेस होते हैं।
हम्म हम्म।
नॉट इंटरेस्टेड इन एनीथिंग, मतलब लेथार्जी, क्या क्या बोलूं आपको, नेवर एंडिंग लिस्ट होती है हम जैसे लेडीज की जो ये प्रॉब्लम इस एज के बाद फेस करती है।
जी।
क्या उपाय बताएंगे और आप जो बताएंगे वो मैं फॉलो करने वाली हूँ जरूर से।
मैंने आपको सबसे पहले जो आपका क्वेश्चन था उसमें भी बताया था, ब्यूटी वाले क्वेश्चन में, कि बीट ग्रास पाउडर जो है, ये ऑर्गेनिक वीट ग्रास जो पाउडर है, ये इसके अंदर शुरू कर देना चाहिए। मेनोपॉज जब लोग लेडीज़ को मेनोपॉज की प्रॉब्लम होने से पहले पता चल जाता है दो चार महीने कि ये प्रॉब्लम आने वाला है, तो मैं कहता हूँ कि उसी समय कहीं से भी आप अरेंज करो, हमारे से अरेंज करो, जो ये ऑर्गेनिक वीट ग्रास है ये पाउडर तुरंत शुरू कर दो। क्योंकि इसके साथ क्या होता है कि जो आ, अपने शरीर के अंदर एक हॉट फ्लश की प्रॉब्लम आती है लेडीज़ को, क्या होता है कि बैठे बैठे वो कहती है मैं बर्फ़ खा जाऊं, आइस खा जाऊं और आइस वाले पानी से नहा लूं, इतनी मतलब उसको गर्मी फील होती है। और एसी उसको ऐसे लगता है कि एसी बहुत कम है, चाहे वो कितनी भी हाई स्पीड पे हो, तो उसको मतलब इतनी बेचैनी, और ये कुछ समय के लिए होती है, जैसे कहते हैं कुछ लम्हों के लिए होती है, एकदम से फिर उसको लगता है कि मुझे कुछ गर्म दे दो।
जी हाँ हाँ।
मतलब उसका ये हाल होता है कि सर्दी में नवंबर दिसंबर में भी उसको रात को उठ के फ्रिज खोल के आइसक्रीम खानी पड़ती है, इतना ज़्यादा इसके साथ होता है। और कई लेडीज़ को ये पता ही नहीं चलता मुझे क्या हो गया। कि अगर ऐसी प्रॉब्लम है तो सबसे पहले नाभि टच ऑयल जो है वो अपनी नाभि में लगाना मत छोड़िए, कभी मत छोड़िए। इसको लगाने से आपको ऐसा रिलीफ मिलेगा कि बॉडी टेम्परेचर अपने आप सही होगा। पेट की जितनी भी नाड़ियां हैं, आपको एक बात पता होगी कि हमारी बॉडी में बहत्तर हज़ार से अधिक नाड़ियों का कनेक्शन है, और जो सारा कनेक्शन है वो हमारी नाभि से जुड़ा हुआ है, और नाभि का कनेक्शन हमारे ब्रेन से जुड़ा हुआ है। ब्रेन और नाभि का अगर सूत्र सही है तो बॉडी को कोई प्रॉब्लम नहीं होती। हमारे पास ऐसी लाखों एग्जाम्पल हैं। ये है मुटियार पाउडर है, ये जो मुटियार पाउडर है ना जी, ये एक ऐसी चीज़ है जो अंदर से जो भी गायनी प्रॉब्लम है उनकी, जो भी आ, मतलब जुड़ी हुई प्रॉब्लम है यूट्रस के साथ, वो सारी प्रॉब्लम को ये सॉल्व करता है। अब जैसे ये ये उन लोगों के लिए भी है जो यंग एज में पीसीओडी के शिकार हो जाते हैं, पीसीओएस के शिकार हो जाती हैं बच्चियां, उन सब के लिए ये एक वरदान।
ओके। तो सर ये थायरॉयड, because मुझे थायरॉयड है सालों से, तो थायरॉयड के लिए भी काम करेगा?
हाँ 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 हाँ, तो थायराइड के लिए ये तो खैर करेगा ही करेगा। एक चीज़ और बताता हूँ मैं आपको, काली मिर्च, एक मग पीपल होते हैं लंबे लंबे से, और एक सौंठ, ये तीन चीज़ों का अगर पाउडर बना के, जिनको भी थायराइड है, अगर ये तीनों चीज़ों का पाउडर बना लेते हैं, काली मिर्च और मग पीपल होते हैं, मग पीपल ऐसे लंबे लंबे सी मगे होती हैं, वो पंसारी से मिल जाती हैं बड़े आराम से।
काली मिरी और
जब जो मेरा वीडियो दिखा देना जो मैंने बोला हुआ कि मग पीपल, तो उसके साथ ये सौंठ, जिसको हम अदरक या सुंड बोल देते हैं, सौंठ का पाउडर बराबर मात्रा में अगर बना के रख लें, उसको थोड़ा सा हनी में मिक्स करके आप सुबह सुबह खाली पेट ले लें आधा चम्मच, तो जो गोली खाते हैं लोग थायराइड की, वो पहले 25 मिलीग्राम, फिर 50 होती है, फिर 75 होती है, फिर 100 होती है, फिर 125 होती है।
जी।
एक डायबिटीज़ रोग हो गया, थायराइड हो गया, अस्थमे का रोग हो गया, ये वो रोग हैं जो साथ रहते हैं, जाते नहीं हैं। लेकिन इनको कंट्रोल करने के लिए सिंपल सी चीज़ें अपनी रसोई घर में हैं। हम लोगों को यही अवेयर करते रहते हैं कि इन बीमारियों को अगर ठीक करना है तो इनके लिए बहुत ही सिंपल चीज़ें जो रसोई घर में, अब जैसे मान लो किसी को अस्थमे की बीमारी है, वो ये मग पीपल सौंठ काली मिर्च का पाउडर चूसता रहे तो ठीक रहेगा और मलट्ठी चूसता रहे तो ठीक रहेगा। ਜੀ ਦਿਲਨਾਜ਼ ਮੈਡਮ, ਤੁਸੀਂ ਅੱਜ ਸਾਡੇ ਸੁਭਾਸ਼ ਗੋਇਲ ਹੈਲਥ ਸ਼ੋਅ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਏ, ਸਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਹੀ ਚੰਗਾ ਲੱਗਿਆ ਔਰ ਸਾਡੇ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਵਧਾਈ, ਸਾਡੇ ਪ੍ਰੋਡਕਟ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਵਧਾਈ ਤੇ ਸਾਡੇ ਸ਼ੋਅ ਦੀ ਤੁਸੀਂ ਸ਼ਾਨ ਵਧਾਈ।
वाह वाह सर, इतनी बढ़िया पूरा शो हमने हिंदी में किया, लास्ट में आपने जो पंजाबी की लाइंस बोली है ना, मुझे भी मन कर रहा है मैं भी बोलूंगी पंजाबी में।
<laughs> हाँ। बिल्कुल बोलिए।
ਤੁਹਾਡਾ ਸ਼ੋ ਵੀ ਚੰਗਾ, ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਚੰਗੇ, अ, मैं गुल्लू गुल्लू खा के ਚੰਗੀ हो जाऊंगी।
आहा आहा, क्या बात है।
<laughs>
ਔਰ ਬਾਬਾ ਜੀ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਸਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਬਣੀ ਰਹੇ। ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ।
आ।